नमस्कार दोस्तों, Education 24 में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि ba परीक्षा में कितना नंबर आने पे पास होते हैं, कितना नंबर आने पे फेल होते हैं और कितना नंबर आने पे बैक लगता है। पूरा डिटेल में इस वीडियो के अंदर हम लोग जानेंगे। तो आइए देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम लोग ये जानेंगे कि ba परीक्षा में अगर पास होना है तो ba परीक्षा में पास होने के लिए कितना नंबर लाना होगा। तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि अगर आप ba परीक्षा में पास होना चाहते हैं तो ba परीक्षा में पास होने के लिए आपको सौ परसेंट में से छत्तीस परसेंट नंबर लाना होगा। यानी कि अगर आपका सौ नंबर का पेपर होता है तो आपको सौ में से छत्तीस नंबर लाना होगा। अगर आपका पचहत्तर नंबर का पेपर होता है तो आपको पचहत्तर में सत्ताईस नंबर लाना होगा। अगर आपका पचास नंबर का पेपर होता है तो आपको पचास में से अठारह नंबर लाना होगा। यानी कि आपका पेपर चाहे सौ नंबर का हो, चाहे पचहत्तर नंबर का हो, चाहे पचास नंबर का हो, अगर आपको ba परीक्षा में पास होना है तो ba परीक्षा में पास होने के लिए आपको सौ परसेंट में से छत्तीस परसेंट नंबर लाना होगा। दोस्तों ये तो हम लोगों ने जान लिया कि ba परीक्षा में पास होने के लिए कितना नंबर लाना होगा। आगे दोस्तों हम लोग रिजल्ट के माध्यम से जानेंगे कि ba परीक्षा में किस सब्जेक्ट में कितना नंबर आने पर पास होते हैं, किस सब्जेक्ट में कितना नंबर आने पे फेल होते हैं और किस सब्जेक्ट में कितना नंबर आने पे बैक लगता है। सब कुछ हम लोग रिजल्ट के माध्यम से जानेंगे। तो आइए बिना किसी देरी के हम लोग शुरू करते हैं और रिजल्ट के माध्यम से जानते हैं। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं आपके सामने पहला रिजल्ट आया है। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि आपका तीन सब्जेक्ट का पेपर हुआ है, हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस और पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन। यहाँ पे दोस्तों फर्स्ट सेमेस्टर, सेकेंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में आपका सौ सौ नंबर का पेपर हुआ है। यहाँ पे दोस्तों हिस्ट्री की बात की जाए तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि हिस्ट्री के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से चौवन नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में सौ में से पचास नंबर आया है। यानी कि हिस्ट्री के अंदर आपका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है। क्योंकि दोस्तों मैंने आपको पहले बता दिया कि अगर आपका सौ नंबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए कम से कम छत्तीस नंबर लाना होगा। जबकि दोस्तों हिस्ट्री के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में चौवन नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में पचास नंबर आया है। यानी कि हिस्ट्री के अंदर आपका दोनों सेमेस्टर में छत्तीस नंबर से ऊपर आया है, इसलिए दोस्तों हिस्ट्री के अंदर आपका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है। अब दोस्तों पॉलिटिकल साइंस की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से बीस नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में सौ में से चालीस नंबर आया है। यानी कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है क्योंकि फर्स्ट सेमेस्टर में आपका छत्तीस नंबर से कम है, जबकि सेकेंड सेमेस्टर में आपका पासिंग नंबर आया है क्योंकि सेकेंड सेमेस्टर में आपका छत्तीस नंबर से ऊपर है। अब दोस्तों पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से अंठावन नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में सौ में से चौंसठ नंबर आया है। यानी कि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर आपका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है क्योंकि दोनों सेमेस्टर में आपका छत्तीस नंबर से ऊपर है। अब दोस्तों फाइनल की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि पार्ट वन में दो सौ चौरानवे है, पार्ट टू में दो सौ छियानवे है, पार्ट थ्री में दो सौ छियासी है। और यहाँ पर दोस्तों ग्रांड टोटल की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि आठ सौ छिहत्तर है। और यहाँ पर दोस्तों रिजल्ट की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि सप्लीमेंट्री दिखा रहा है, यानी कि यहाँ पे बैक लगा है।
अब दोस्तों यहाँ पे बाइक क्यों लगा है ध्यान समझिए। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि हिस्ट्री के अंदर भी इसका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है और पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में भी इसका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है। लेकिन पॉलिटिकल साइंस के अंदर आप देखेंगे तो यहाँ पर दोस्तों पॉलिटिकल साइंस के अंदर इसका फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है। तो यहाँ पर दोस्तों पॉलिटिकल साइंस के अंदर इसका फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर आने की वजह से यहाँ पर दोस्तों इसका बैक लगा है। तो इस बात को याद रखिएगा दोस्तों कि अगर आपका किसी दो सब्जेक्ट में दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आता है और किसी एक सब्जेक्ट में अगर आपका फर्स्ट सेमेस्टर या सेकंड सेमेस्टर फिर किसी भी सेमेस्टर में अगर आपका पासिंग नंबर नहीं आता है तो उस कंडीशन में दोस्तों आपका बैक लग सकता है। अब दोस्तों हम लोग दूसरे रिजल्ट को देखते हैं और दूसरे रिजल्ट के माध्यम से समझते हैं। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं आपके सामने दूसरा रिजल्ट आया है। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि आपका तीन सब्जेक्ट का पेपर हुआ है, पॉलिटिकल साइंस, सोशोलॉजी और ज्योग्राफी। यहाँ पे दोस्तों पॉलिटिकल साइंस और सोशोलॉजी के अंदर आपका दोनों सेमेस्टर में सौ सौ नंबर का पेपर हुआ है और यहाँ पे दोस्तों ज्योग्राफी के अंदर आपका दोनों सेमेस्टर में पचहत्तर पचहत्तर नंबर का पेपर हुआ है और यहाँ पे दोस्तों ज्योग्राफी के अंदर आपका प्रैक्टिकल भी हुआ है। यहाँ पे दोस्तों पॉलिटिकल साइंस की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से बावन नंबर आया है और सेकंड सेमेस्टर में सौ में से चौहत्तर नंबर आया है। यानी कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है, क्योंकि दोस्तों मैंने आपको पहले बता दिया कि अगर आपका सौ नंबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए कम से कम छत्तीस नंबर लाना होगा, जबकि दोस्तों पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में बावन नंबर आया है और सेकंड सेमेस्टर में चौहत्तर नंबर आया है। यानी कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका दोनों सेमेस्टर में छत्तीस नंबर से ऊपर है, इसलिए दोस्तों पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है। अब दोस्तों सोशोलॉजी की बात की है तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि सोशोलॉजी के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में साठ नंबर आया है और सेकंड सेमेस्टर में सौ में से बावन नंबर आया है। यानी कि सोशोलॉजी के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है, क्योंकि सोशोलॉजी के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में छत्तीस नंबर से कम है, जबकि सेकंड सेमेस्टर में आपका पासिंग नंबर आया है, क्योंकि सेकंड सेमेस्टर में आपका छत्तीस नंबर से ऊपर है। अब दोस्तों ज्योग्राफी की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि ज्योग्राफी के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में पचहत्तर में से अठारह नंबर आया है और सेकंड सेमेस्टर में पचहत्तर में से तीस नंबर आया है। यानी कि ज्योग्राफी के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है, क्योंकि दोस्तों मैंने आपको पहले बता दिया कि अगर आपका पचहत्तर नंबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए कम से कम सत्ताईस नंबर लाना होगा, जबकि दोस्तों ज्योग्राफी के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में केवल अठारह नंबर है, यानी कि सत्ताईस नंबर से कम है। तो यहाँ पर दोस्तों ज्योग्राफी के अंदर फर्स्ट सेमेस्टर में सत्ताईस नंबर से कम होने की वजह से यहाँ पर दोस्तों फर्स्ट सेमेस्टर में आपका पासिंग नंबर नहीं आया है, जबकि सेकंड सेमेस्टर में आपका पासिंग नंबर आया है, क्योंकि सेकंड सेमेस्टर में आपका सत्ताईस नंबर से ऊपर है। यहाँ पर दोस्तों प्रैक्टिकल की बात की है तो यहाँ पर दोस्तों प्रैक्टिकल के अंदर आपको तिरालीस नंबर मिला है, यानी कि प्रैक्टिकल के अंदर आपको अच्छा खासा नंबर मिला है। अब दोस्तों फाइनल की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि पार्ट वन में दो सौ अड़सठ है, पार्ट टू में दो सौ बयासी है, पार्ट थ्री में दो सौ सतहत्तर है। और यहाँ पर दोस्तों ग्रांड टोटल की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि आठ सौ सत्ताईस है। और यहाँ पर दोस्तों रिजल्ट की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि फेल दिखा रहा है। अब दोस्तों यहाँ पे फेल क्यों दिख रहा है ध्यान समझिए। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पे दोस्तों पॉलिटिकल साइंस के अंदर इसका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है, लेकिन सोशोलॉजी के अंदर ज्योग्राफी के अंदर देखेंगे तो यहाँ पर दोस्तों सोशोलॉजी के अंदर इसका फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है और ज्योग्राफी के अंदर भी इसका फर्स्ट सेमेस्टर में ही पासिंग नंबर नहीं आया है। यानी कि इसका दो सब्जेक्ट के मिलाकर के इसका दो सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है। तो यहाँ पर दोस्तों इसका दो सब्जेक्ट के मिलाकर के दो सेमेस्टर में पासिंग नंबर ना आने की वजह से यहाँ पर दोस्तों इसको फेल किया गया है। तो इस बात क्या देखिएगा दोस्तों कि अगर आपका किसी एक सब्जेक्ट में दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आता है और किसी दो सब्जेक्ट में अगर आपका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आता है तो उस कंडीशन में दोस्तों आपको फेल कर दिया जाएगा।
अब दोस्तों हम लोग तीसरे रिजल्ट को देखते हैं और तीसरे रिजल्ट के माध्यम से समझते हैं। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं आपके सामने तीसरा रिजल्ट आया है। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि आपका तीन सब्जेक्ट का पेपर हुआ है, हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस और हिंदी लिटरेचर। यहाँ पे दोस्तों फर्स्ट सेमेस्टर, सेकंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में आपका सौ सौ नंबर का पेपर हुआ है। यहाँ पर दोस्तों हिस्ट्री की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि हिस्ट्री के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर, सेकंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में एब्सेंट दिखा रहा है, यानी कि हिस्ट्री का दोनों पेपर नहीं दिया गया है। अब दोस्तों पॉलिटिकल साइंस की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से बयालीस नंबर आया है और सेकंड सेमेस्टर में सौ में से अठहत्तर नंबर आया है, यानी कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है क्योंकि दोनों सेमेस्टर में आपका छत्तीस नंबर से ऊपर है। अब दोस्तों हिंदी लिटरेचर की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से साठ नंबर आया है और सेकंड सेमेस्टर में सौ में से छत्तीस नंबर आया है, यानी कि हिंदी लिटरेचर के अंदर भी आपका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है क्योंकि दोनों सेमेस्टर में आपका छत्तीस नंबर से ऊपर है। अब दोस्तों फाइनल की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि पार्ट वन में दो सौ चौंसठ है, पार्ट टू में तीन सौ चालीस है, पार्ट थ्री में दो सौ सोलह है और यहाँ पर दोस्तों ग्रांड टोटल की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि आठ सौ बीस है और यहाँ पर दोस्तों रिजल्ट की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि सप्लीमेंट्री दिखा रहा है, यानी कि यहाँ पे बैक लगा है। अब दोस्तों यहाँ पे बैक क्यों लगा है ध्यान समझिए। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पे दोस्तों पॉलिटिकल साइंस के अंदर भी इसका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है, हिंदी लिटरेचर के अंदर भी इसका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है, लेकिन हिस्ट्री के अंदर आप देखेंगे तो यहाँ पर दोस्तों हिस्ट्री के अंदर इसका दोनों सेमेस्टर में ऑप्शन दिखा रहा है, यानी कि हिस्ट्री का दोनों पेपर नहीं दिया गया है। तो यहाँ पर दोस्तों हिस्ट्री का दोनों पेपर न देने की वजह से यहाँ पर दोस्तों इसका बैक लगा है। तो इस बात को याद रखिएगा दोस्तों कि अगर आपका किसी दो सब्जेक्ट में दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आता है और किसी एक सब्जेक्ट में अगर आपका फर्स्ट सेमेस्टर सेकंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर का पेपर नहीं दिया गया है तो उस कंडीशन में दोस्तों आपका बैक लग जाएगा। तो आज के इस वीडियो में हम लोगों ने जान लिया कि BA परीक्षा में किस सब्जेक्ट में कितना नंबर आने पर पास होते हैं, किस सब्जेक्ट में कितना नंबर आने पर फेल होते हैं और किस सब्जेक्ट में कितना नंबर आने पर बैक लगता है। दोस्तों अगर आपको BA परीक्षा में पास होना है तो आपको बस एक बात याद रखना है कि अगर आपका सौ नंबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए सौ में से छत्तीस नंबर लाना होगा। अगर आपका पचहत्तर नंबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए सत्ताईस नंबर लाना होगा और अगर आपका पचास नंबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए अठारह नंबर लाना होगा। अगर आप इस बात को याद रखेंगे तो BA परीक्षा में कभी फेल नहीं होंगे। तो दोस्तों आज इस वीडियो को मैं स्किप करता हूँ और मिलता है आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक ऊपर चाहिए। Thank you दोस्तों।